अभी के टाइम में अगर आप लोग सामने वाले बंदे को बोलोगे ना कि मैं टू फिंगर में गेम प्ले करता हूँ भाई तो भाई रहा चलता कोई भी नूबड़ा भोलके चला जाए और गलती से अगर आप लोगों ने ये बोल दिया भाई मैं तो फोर फिंगर में खेलता अच्छा एक बात बताओ तुम लोगों ने कभी ये सोचा है कि पीसी प्लेर इतना खतरना गेम प्ले कर लेते हैं क्योंकि भाईया वो टेन फिंगर में गेम प्ले करते हैं अगर हम लोग किसी काम को पूरा करने के लिए एक आदमी का सपोर्ट लेते हैं तो वह काम बहुत 24 में 4-finger में shift होना चाहिए और इसके साथ ही साथ मैं आप लोग एक ऐसी legendary customer hoodie देने वाला हूँ जो कि worldwide famous है जो कि हर beginner player अपने 4-finger के journey में use करते हैं और यही नहीं last में यह भी बताओंगा कि आप लोग कैसे जल्दी 4-finger में shift हो सकते हैं तो कुरसी की पैटी बांद दो क्यो यह है कि अगर आप लोग 4-finger में खेलोगे तो आप लोग 3-finger वाले player से भी जाधा movement कर पाऊगे बात करते हैं जो कि है fast glue all देको same चीज अपलाए होता है इधर भी अगर आपके पास एक extra finger हो तो आप लोग और भी जाधा speedly wall लगा पाऊगे और यह चीज आप लोगो ने PC को भी करते देखा होगा तो लोग ऐसे वह लगाते हैं कि सामने वाले बंदे को हावा भी निलगते हैं अब बात करते हैं point number 3 के बारे में जो की है unique gameplay अब देखो आप लोगों ने काफे सारे बंदों को देखा होगा अलग अलग तरह से gameplay करने का जैसे कि जरोक से 5 का खेलने क style थोड़ा अलग है, might effect का खेलने का style थोड़ा अलग है, four flag gamer का खेलने का style थोड़ा अलग है, तो जब आप लोग भी four finger में shift हो जाओगे तो आपका भी gameplay style थोड़ा unique हो जाएगा और थोड़ा अलग सा दिखाई देगा, अब बात करते है point number 4 के बारे में, जो की है always be superior है, आपका भी gameplay बहुत खतरनाक होता अभी के time पे, तो मेरा बोलने का मतलब यह है कि अगर आप लोग अभी से four finger में shift हो जाओगे, तो आने वाले time में आपका gameplay बहुत जादा खतरनाक हो सकता है, और उपर से four finger वाले players की मांग YouTube में बहुत जादा है, मतलब अगर आप लोग एक four finger के अच्छे pillar बन जाते हो, उसके बाद अगर आप लोग अपने handcam वाली videos अपलोड करोगे ने YouTube में, तो भर भर के views आएगा, उपर से बड़े बड़े streamers हुए, बड़े बड़े reactors हुए, वो आपके उपर videos बनाएंगे, और मतलब आप लोग यूही famous हो जाओगे, अगर आप लोग एक four finger के अच्छे pillar बन जाते हो, तो, अब बात करते हैं उस legendary customer shootie के बारे में, जो कि सिर्फ beginners के लिए ही बनाई गई है, तो चलो पहले में आप लोग वो customer shootie बना के दिखा देता हूँ, देखो सबसे पहले तो आप लोग लोग लेफ फार बटन को always पे set कर लेना ठीक है, बस इसको simply बढ़ा कर लेना अपने accounting, उसके बाद आजो अब left fare बटन में, इसको भी simply पूरा full कर देना, और इसको set करना है आप लोग को उपर में left के side, देख लो मैंने कहाँ पे set किया है ध्यान से, यह जो clock tower का जो उपर वाला मिनार है उसके just उपर में set किया है, अब आजाओ sit button पे, इसको आप लोग को right side से उठा के left side में ले किया जाना है, as usual इसके side को भी आप लोग को पूरा maximum पे रख देना है, और इसको आप लोग को left fare button के just नीचे पे लगाना है, ध्यान रखना है इस दोनों को चिपका मत देना, थोड़ा थोड़ा gap रहने देना अब simply अपने joystick वाले button को global में सता देना है, थोड़ा चोटा करके चिपका देना, मतलब हलका सा touch होना चाहिए, अब आजाओ switch button पे, switch button को भी आप लोग को right side से left side में लेके आजाना है, यहाँ पे आप लोग को लगा देना है, यह होगी है left side का सारा काम, अब आते हैं हम चैले तो हम लोग यहाँ पे gun box को थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं, और इस चीज़ को हम लोग थोड़ा सा अपने according adjust कर लेते हैं, अब हम लोग आते है scope button पे, अब देखो मैं आप लोग को scope button को right side में रहने दो, मतलब right side में कहीं पी भी रख लोग कोई matter नहीं करता है, ले gun box के just bugle में रख रहा हूँ, और इसके साथ आप लोग यह भी देख लो कि मैंने gun box कैसे दूरी maintain करके रखा है, मतलब ज़्यादा चिपकाना नहीं है आप लोग ठीक है, अब यह बन गई एक four finger की beginner वाली custom issue, जिन में इन बटन को ज्यादा value दिया गया है, चूकि यह एक beginner friendly custom में चूड़ी है, तो इसलिए भी मैंने यहाँ पर jump button को right side में रखा है, अब मैं आप लोग को बचाता हूँ कि आप लोग कौनसे finger से कौनसा button को click करना है, सबसे पहले बात करते है jump button के बारे में, jump button को आप लोग को right side के इस वाले उंगली से click करना है, इसको हम लोग और जो आपको left fire button है और seat button है, इन दोनों बटन को आप लोग अपने third finger से click करना, left hand के third finger से, मतलब हाँ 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 यह वाला उंगली सहाज़त उंगली, अब यह बात हो गई कि आप लोग कैसे कौनसे button को click करना है, अब मैं आप लोग को इस वाले customer studio में खेल रहे हैं बंदे क अब मैं आप लोग कैसा हो सकते है तो कुछ इस तरीके से आप लोग अभी gameplay चेंज हो सकता है, देखो मैं यह कभी नहीं बोलता है, को सिरफ आप लोग कस्टम में चुड़ी लगा कि अपना gameplay खतरना कर लोग, मतलब कस्टम में चुड़ी लगाने के बाद भी आप लोग को बहुत कुछ कुछ करना पड़ता ह आप लोग का मेहनत लगता है, आपके dedication लगता है, यह सब तो मैं आप लोग को हमेशा ही बताता रहता हूँ, लेकिन आज बात करते हैं कि आप लोग फोर फिंगर में कैसे shift हो सकते हो जल्दी से जल्दी, देखो मैं चाहूँ तो आप लोग को यह बोल सकता हूँ, कि आप ल है, काफी सारी वीडियों में चर्चा भी किया है, वही सेम चिज में से वीडियो में भी नहीं बोलना चाहूँ, बड़ा हो जाएगा, आप लोग को इस वीडियो में तब तक के लिए जया हिंद जया जहारगे,